लोकसवा में अविश्वास प्रस्ताओं पर बहस का आज दूसरा दिन है आज सदन में अमिश्या अपनी बात रखेंगे अमिश्या के साथ बीज़पी की तरफ से राज़वर्दर सिंग राठो राम कृपाल यादव और लॉकेट चेटर जी अविश्वास प्रस्ताओं पर पक्ष रखेंगे चर्चा के पहले दिन कॉंग्रस ने मनिपूर में सरकार को घेरतो किरन रिजुजु ने जवाब दिया आखरी पलो में राहूल गांधी बोलने नहीं आये तो संसदियक कारे मंत्री ने सवाल पूछ लिए इसी नोगजों के बीच शाम को छे बज़े तक बहस हुई अब आज दोनों खे में नई रणीती के साथ मैदान में उतरने वाले हैं दिल्ली सिवा बिल पर बड़ी जीत हसल करने के बाद आज हम इश्या फिर से विपक्ष को करारा जवाब देने की तैयारी कर चुके हैं कि यह भूल वो कभी जन्ता के सामने कबूल नहीं करना जाएं मौन रहना पसंद करते हैं क्या हम बताएं कि प्रदान मंत्री मोदी जी ने आपके दफ्तर के अंदर क्या क्या बाते किये हैं उनको दो काम करना है बेटे को सेट करना है और दमाद को भेट करना है लोक सभा में आज भी कुछ ऐसा ही नज़ारा देखने को मिल सकता है आसार्त यह हैं कि आज का पारा और भी चड़ सकता है हाले कि आज भी रहुल गांधी के सदन में बोलने की उम्मीद कम है क्योंकि आज रहुल गांधी राजुस्थान के मान गड़ में दोपहर तीन बजे रैली करने वाले हैं लेकिन आज सदन में बीजेपी की तरफ से केंद्रिय मंत्रिय आमित्शाह, बंगाल से लौकट चोठरजी, बिहर से राम कृपाल यादब, राजुस्थान से राज्यो वर्धन सिंग राठोर, छत्तीस गड़ से विजय बागेर, तेलंगाना से बंडी संजय विपक्ष को घे केंद्रिय ग्रियमात्रिय आमित्शाह, बिरोधियों के सामने अपने तीखे तेवर, दिल्ली सेवा बिल के दोरान दिखा चुके हैं मुख्यमंट्री करोडो के बंगले बनाएं, मगर हम विपक्ष में रहते हुए समर्थन करेंगे, क्योंकि हमें गटबंदन बनाना है, इस तरह से नहीं सोचना चाहिए, मेरी अपील है, मेरी अपील है, मेरी अपील है, विपक्ष के सदस्यों को, कि आप दिल्ली की सोचे, एलाइंस की मत्सोत ये एलाइंस से फाइदा नहीं होने वाला है एलाइंस होने के बाद भी पून अबहुमत से नरेंद्र मोधी प्रदान मंत्री बनने वाले है अमित्रा सदन में मनिपूर पर चर्चा की चनोती पहले ही दे चुके हैं सब्सक्राओं के पहले दिन भी मणीपूर को लिकर कॉंग्रेस ने मोदी सरकार को घेरने की कोशिश की शुर्वात गौरव गोगोई ने की मणीपूर को लेकर सरकार से तीखे सवाल पूछे तो सरकार की तरफ से जवाब भी मिला जबाब पूर्व कानुन मंतरी किरन रिजुजु ने दिया लेकिन मणीपूर में हिंसा और मणीपूर में महिलाओंसे हुए दरिंदगी के बारे में कुछ नहीं बोला ट्रस्य का उत्तर भी तीन है मैं खुद उतर पुर्वांचल का हूँ, मैं खुद जम्मेवारी से कहता हूँ कि हुए हैं, लेकिन पहली बार, अरे आप मेंसे तो कोई गया भी नहीं, आप क्या जानेंगे, पहले जाओ और फिर हमें परामश दो, पहले आप लोग जाओ. सर हम गए, और बहुत दुक हुआ कि हमने समाज में दो वरगों के बीच, ऐसा बटबारा, समाज के दो वरगों के बीच, फिदे में इतना आकोरोश, इतना गुस्था, हमने पहले कभी नहीं देखा, हमने पहले कभी भी नहीं देखा कि आज समाज का एक बर्ग दूसरे के प्रति बजले की भाषा का प्रयोग कर रहा है। हमने कभी भी नहीं देखा कि एक प्रदेश में एक ऐसी लकीर खीच दी गई है कि पहाड़ पे एक बर के लोग रहते हैं और वैली में एक बर के लोग रहते हैं अफसोस की बात है सर कि जो सरकार एक इंडिया की बात करती है आज उन्होंने दो मनीपूर आपने बना दिये हैं आप लोग का पता है आज जो मनीपूर के अंदर जो संगर्स हो रहे हैं और वहाँ मेते कम्यूनिटी और चीन कुकीजों मार कम्यूनिटी का भीछ में जो संगर्स चल रहे हैं वों ऐसा मत सोचेए कि आज उसका चिंगारी अचानक से उत्बंद हुा है ऐसा मत सोचिए बर्सों से आपका नेगलिजेंस बर्सों से जो आपने नोर्थीस को अपने अपने पे मरने के लिए छोड़ दिया हैंन होल्डिंग करने के लिए आप सोचा नहीं है उसी का नतीजा है मैं आज फकर के साथ कहना चाहता हूँ मैं अपना प्रदेश से दो केविनेट मंत्री और पाँच राज मंत्री है और इस देश का मैं पहला ट्राइबल लो मिनिस्टर भी बना यह जो इसको कोई टोकेन इसको कोई डेकोरेटिव एक्शन मत सोचिये है माइनर्थी तो मैं हूँ लेकिन मोदी जी ने माइनर्थी और कमजोर सोचने का मोगा मनिपूर के नाम पर कॉंग्रेस पहले ही दिन पीम मोदी को घेरनी के तयारी कर रही थी इसलिए रहूल गांधी को भाषण की शुरुवात करनी थी लेकिन जब पीम सदन में नहीं दिखे तो आखिरी पलों में कॉंग्रेस ने रण नीती बदली और शुरुवात के लिए गौरव गोगोई को सामने लाए गया गौरव ने अपने भरषण में जो कुछ कहा उसमें वो रहूल गांधी का जिक्र करना नहीं भूले मेकानिक का विकास हो जिससे राहूल जी बिले है हम साथे वो फैक्ट्री वोकर का विकास हो जिससे हमारे पास आते हैं वो स्मॉल बिजनेस वो ट्रेडर्स जो हमारे पास आते हैं हम उनका विकास चाते हैं जाए ये ये भाशा उस अजात मंडी के उस आद्वी के सामने वो लेकिन लगता है कि शायद राहूल जी आज तयार नहीं थे, देर से उठे होंगे, तो नहीं बोल पाई, कोई बात नहीं है, कल राहूल जी आए, ऐसा हंगामा हुआ पूरी दुनिया आ गई, राहूल जी गए ही कब थे, हम लोग भी यहां सारे सांसत बैटें और उनको जानक होनी चीए, कि हम जो है बजट सेशन में यहां आये थे, मार्च अप्रेल में यहां आये थे ना, राहूल जी थे बजट सेशन में की नहीं, थे ना, इसके बाद हम लोग मांसूल सेशन में आये, राहूल जी है की नहीं मांसूल सेशन में, राहूल जी गए कहां थे, कहां ग प्रदान मंत्री माँन है, प्रदान मंत्री माफी नहीं मांगते हैं, प्रदान मंत्री चीजे नहीं बोलते हैं, मैं यह कह रहा हूँ कि यह क्या नहीं करें, यह बीबी कह रहे हैं, दो चीजे कह रहे हैं, करें माफी नहीं मांगूगा, क्यों क्यों माफी मांगें भाई, मोद रहुल गांधी की सांसदी वापस होने के बाद कॉंग्रेस अविशास प्रस्ताव को मौका बना कर बड़ा धमाका करने के तैयारी में थी लेकिन पीए मोदी नहीं दिखे तो आखिरी पलों में रणदीती बदर दी सरकार के मत्रियों ने सवाल पूछा तो माहल गर्भ हो गया कॉंग्रेस असे गुगली बताती रहे गई सर सुबा जहां तक मैं जानता हूँ सुबा आपके आफिस में एक चिट्टी आया था सेकरेटरी जेनरल के आफिस में श्री राउल गांदी जी गवरा गुग तान पर भोल रहे है क्या हो रहा है क्या दर्खास दी गई है आप आप खुदी आप इस सदन की रक्षक है आपके दफ्तर के अंदर क्या बाचीत हुई है क्या हम बताएं कि प्रदान मंत्री मोदी जी ने आपके दफ्तर के अंदर क्या क्या बाते किये हैं हम नहीं कहते हैं कोवेट के सब्सक्राइब मानिया जग्जी बताना चाहिए बताइए एक अंबीर आरोप मानिया जग्जी बताइए प्रदान मंत्री जी का प्रदान मंत्री जी का नाम लेते हुए और शेयर के नाम लेते हैं ऐसे अनाब शेना भारब नहीं लगा सकते हैं कॉंग्रेस मोधी को घेरने की रणदी की बना कराई थी लेकिन सत्ता पक्ष के सांसदों ने रहूल गांधी को घेर लिया और लपेटे में सोनिया गांधी भी आ गई लविश्वास प्रस्तो आब किसली आया यहाँ सोनिया जी बैटी भी है सोनिया जी का मैं बडा सम्मान करता हूँ सर् nu सोनिया जी मुझे जो लगता है कि उनके पार्टी की उनकी दो मनस्तिती है वो एक हिंदू सब्वेता संस्कृती में बिलीव कर रही है इसलिए अलोकिया पंडिता की तरह जो पूरा किताब में लिखा हुआ है कि क्या क्या करना चीए एक भारती नारी को उसका पूरा का पूर मैंने दोनों बाते कही कि बेटे को सेट करना है और दमाद को भेट करना है मैं अपने बात पर कायम हो सर आप यह समझे सर यह केस है सर इंकम टेक्स का केस सल रहा है नेशनल हेलाल का इंकम टेक्स का एक केस सल रहा है ट्रिबुनल में मैं जो भी पेपर कहेगी कॉंग्रेस मै और यदि इसमें एक भी बात गलत होगी तो मुझे आप सदस्टा से उसी दिन निकाल दीजिएगा लेकिन कॉंग्रेस पार्टी को सुनना चाहिए सर इडिकाप टेक्स अथारिटी ने कहा कि ये फॉंडेशन के जितने इनके केस है नेशनल लेहराड के जितने केस हैं उसकी असेसमेंट करें ऐकोट का आदेस सर हाइकोट का आदेस हा गया कि इसको जो है सेंटरलाइज करना ये हाइकोट का आदेस है अभी ये सुप्रीम कोट चले गए अब आप समझेवे कि इनकम चैक्स से बचने के लिए एक लाख रुपईया देके कोई पाँच हजार करोड की कमपनी ले सकता है ये मैडम सोनिया जी और राहूल जी बता सकते हैं सर कोई दूसरा ने बता सकते है अविश्वस प्रस्ताव पर चर्चा कल गुरुवार शाम तक चले की इसी दिन राहूल गांधी भी बोलने वाले हैं इसके बाद 4 बजे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इसका जवाब देंगे सरकार का मुख्या होने के नाते प्रधान मंत्री ही अविश्वस प्रस्ताव पर चर्चा का जवाब देते हैं